प्रिय विद्यार्थियों, इस ऑनलाइन कक्षा सत्र में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है, हार्दिक स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे कक्षा दसवीं की पाठ्यपुस्तक क्षितिज भाग दो में संकलित देव द्वारा रचित कवित। आइए कवित देखते हैं। फटिक शिलानी सो सुधरो सुधा मंदिर, उद्दी दधि को सो अधिकाई उमगे अमंद। फटिक का अर्थ है स्फटिक। स्फटिक क्या है? स्फटिक एक क्वार्ट्ज है, यह एक खनिज है, यह रेत एवं ग्रेनाइट का मुख्य घटक है। यह साधारणतः रंगहीन, पारदर्शी और कठोर होता है। चित्र में जो स्फटिक है वो दिखाया गया है। शिलानी शिलाएं, सुधरो बना हुआ है, सुधा अमृत, उद्दी सागर, दधि दही, अधिकाई अधिकता, उमगे उमड़ रही है, अमंद अमंद यानी के मंद नहीं होना, नहीं रुकना। इस कविता की इन पंक्तियों में देव क्या कहते हैं कि जो अमृत का मंदिर है वह स्फटिक की शिलाओं से बना हुआ है, श्वेत रंग की शिलाओं से बना हुआ है, और जो उसके चारों ओर है उसमें जो दही का सागर है उसकी तरंगें उमड़ रही हैं। जब वो तरंगें उमड़ती हैं, जब तरंगें आती हैं तो उनसे अपार आनंद आ रहा है, अपार आनंद उमड़ रहा है। आइए आगे देखते हैं। बाहर भीतर सो भीति न देखिए देव, दूध सो फेन फैलो आंगन फर्श बंद। यहां पर भीति का क्या अर्थ है? दीवार। देखिए दिखाई देना, फेन झाग, फैलो फैला हुआ है, फर्श बंद फर्श, या हम ऐसे कह सकते हैं फर्श के रूप में बना हुआ ऊंचा स्थान। इन पंक्तियों में देव कहते हैं कि जो चारों ओर सफेद रंग की चांदनी छाई हुई है, वह चांदनी इस प्रकार की प्रतीत हो रही है कि बाहर से और भीतर से जो दीवारें हैं वो नहीं दिखाई दे रही हैं। किसकी दीवारें? अमृत मंदिर की दीवारें हैं। और दूध जैसा जो झाग है वो आंगन में और जो फर्श है वहां पर चारों ओर फैला हुआ है। जो चांदनी रात है बड़ी ही उज्जवल है, बड़ी ही श्वेत रंग की है, उसकी उज्जवलता चारों ओर फैली हुई है। उस जो सुधा मंदिर है उसकी दीवारें न तो बाहर से दिखाई दे रही हैं न ही भीतर से दिखाई दे रही हैं। चारों ओर जो श्वेत है, जो बिल्कुल ही सफेद रंग है, वह चा फैला हुआ है, उज्जवलता फैली हुई है। अगली पंक्तियां देखते हैं।
तारा सी तरुणी, तामे ठाडी झिलमिली होती, मोतिन की ज्योति मिलियो मलिका को मकरंद। तरुणी युवती, तामे उसमें ठाडी खड़ी है, झिलमिली झिलमिलाना चमकना, मोतिन मोतियों की ज्योति प्रकाश मिलियो मिला हुआ है, मल्लिका एक प्रकार का सफ़ेद रंग का फूल आप देख रहे हैं, मकरंद परागण। इन पंक्तियों में देव ने राधा का वर्णन किया है कि जो राधा है वह युवती है, आकाश में तारों की तरह झिलमिला रही है। वह इस प्रकार की दिखाई दे रही है कि मानो जो मोती हैं और जो मलिका का मकरंद है उन दोनों को मिला दिया गया है। जो चांदनी रात है, पूर्णिमा की चांदनी रात है, उसकी जो सफेदी है, उसकी उज्ज्वलता है, वह चारों ओर छाई हुई है। आरसी सी अंबर में आभा सी उजियारी लगे, प्यारी राधिका को प्रतिबिंब सो लगत चंद। आरसी दर्पण, अंबर आकाश, आभा चमक, उजियारी उज्जवल, प्रतिबिंब परछाई या उसकी छवि। इन पंक्तियों में देव क्या कहते हैं कि जो राधा है उसका जो रूप है वह ऐसा प्रतीत हो रहा है कि मानो वह जो आईने जैसा, दर्पण जैसा साफ स्वच्छ आकाश है उसके सामने खड़ी हो। और राधा का जो गोरा रंग है ऐसा फैला हुआ है कि इसी के कारण जो चंद्रमा है वह राधा का प्रतिबिंब दिखाई देता है। अक्सर जो उपमा है वह इस प्रकार से दी जाती है कि चाँद सा मुखड़ा, परंतु यहाँ पर देव क्या कहते हैं कि जो चंद्रमा है वह राधा की परछाई लग रहा है, यानी जो चंद्रमा है उससे ज्यादा सुंदर राधा का मुख है, राधा उससे ज्यादा सुंदर है। इस जो कवित है उस कवित में देव ने किस प्रकार से जो चांदनी है उसकी आभा है, उसकी कांति है, उसकी उज्ज्वलता है, उसकी उसका जो श्वेत रंग है उसकी किस प्रकार से वर्णन किया है। जो चांदनी रात की सुंदरता है वह स्फटिक शिलाओं से बने हुए अमृत के मंदिर के समान है। जो अमृत का मंदिर है वह श्वेत रंग की स्फटिक शिलाओं से बना हुआ है।
देव कहते हैं कि दही का जो समुद्र है, उसके अंदर जो तरंगे उत्पन्न होती हुई दिखाई दे रही हैं, जो श्वेत रंग की तरंगे हैं, उस प्रकार चांदनी दिखाई दे रही है। दूध की जो झाग है वो चारों ओर फैली हुई है। उस दूध की झाग से जो दीवारें हैं वो नहीं दिखाई दे रही हैं, यानी कि उनकी, उसकी अपार सुंदरता का वर्णन किया गया है। सारा आकाश जो पूर्णिमा की आभा है उससे जगमगा रहा है। चांदनी रात में चांदनी की तरह चमकती हुई, दमकती हुई राधा का के प्रति, प्रतिबिंब से ही चाँद बहुत सुंदर लग रहा है। आइए अब हम इसके काव्य सौंदर्य की बात करते हैं। इस कविता में चांदनी रात की आभा, उसकी सुंदरता का बहुत ही सुंदर ढंग से वर्णन किया है। इसके साथ साथ राधा का जो रूप सौंदर्य है उसका भी चित्रण किया गया है। बात करते हैं भाषा की। ब्रज भाषा है। यदि हम अलंकारों की बात करें तो अनुप्रास अलंकार, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार और उपमा अलंकार प्रयोग हुआ है। यदि हम बात करें इस कविता में श्रृंगार रस है, चांदनी रात का वर्णन किया गया है और जो राधा है उसके रूप सौंदर्य का वर्णन किया गया है। बात करते हैं गुण की। इस कविता में माधुर्य गुण है। जहाँ पर श्रृंगार रस होता है वहाँ पर माधुर्य गुण होता है। यदि हम बात करें बिंब की तो इस कविता में चाक्षुक बिंब है। चाक्षुक बिंब से हमारा क्या तात्पर्य है कि हमारी आँखों के सामने दृश्य उभर जाना। जब हम इस कविता को पढ़ते हैं तो चांदनी रात का पूरा पूरा दृश्य हमारी आँखों के सामने उभर जाता है। जो उज्ज्वलता है चांदनी की, जो चारों ओर सफेदी छाई हुई है, प्रकृति सफेदी से नहाई हुई है, वह दृश्य हमारी आँखों के सामने आ जाता है। इन इस पद में बात करें छंद की तो यह छंदबद्ध रचना है, कवि छंद का प्रयोग किया गया है। तत्सम तद्भव शब्दों का प्रयोग किया गया है। भाषा बड़ी ही सहज और प्रवाहमय है। यदि हम इसके अलंकारों की बात करें, जैसा कि इसमें बताया गया था कि अलंकार अनुप्रास अलंकार है, रूपक अलंकार है, उत्प्रेक्षा अलंकार है, तो अलंकार जो अनुप्रास अलंकार है, यदि आप इस कविता को ध्यान से पढ़ेंगे तो शिलानी शो शूद्रो सुधा, फेन फैलो तारासी तरुणी, यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। फटिक शिलानी शो सुधरा उत्प्रेक्षा अलंकार है। उपमा अलंकार सुधा सो फेन फैलो आँगन फर्श बंद। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने देव द्वारा रचित इस कविता को पढ़ा। इसमें राधा और चांदनी रात के सौंदर्य का वर्णन किया गया है। तो आज के लिए इतना ही काफी। जल्द ही मिलते हैं एक नए उप विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।